नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel ABS classes में। दोस्तों, जो अभी हम बात कर रहे थे कि ठोस द्रव गैस में क्या अंतर है, उसके बाद जो हमारा पॉइंट आता है दोस्तों परमाणु संरचना। तो आज हम दोस्तों परमाणु संरचना के बारे में बात करेंगे। इसके पहले जो हम एक बार जो हमारा वीडियो बना है दोस्तों, क्रम यह चल रहा है, तो उसमें जो हमने बताया था कि ठोस द्रव गैस में क्या अंतर है और पॉइंट टू पॉइंट हमने डिनोट करा दिया था। अब क्या होता है दोस्तों कि इसके बाद जो हमारा आता है परमाणु संरचना, तो परमाणु में बहुत सारे आ, हम फैक्ट पढ़ेंगे, बहुत सारे टॉपिक पढ़ेंगे हमारा, जैसे कि परमाणु होगा, अणु होगा, परमाणु भार, अणु भार, मोल धारणा, ऐसे करके हम मोल इकाई, ऐसे कुछ करके हम पढ़ेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं कि जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है, फर्स्ट टॉपिक हमारा है परमाणु। तो आज हम जान लेते हैं दोस्तों कि परमाणु से कहाँ से कहाँ क्वेश्चन आते हैं और कौन-कौन से इसमें मेन फैक्ट होते हैं दोस्तों, इसके बारे में हम जानेंगे। तो हम इसके पहले देख लेते हैं कि इसकी जो परमाणु आखिर होती क्या है। तो परमाणु एक रासायनिक तत्व की सबसे छोटी इकाई परमाणु होती है। मतलब कि जो भी, जैसे हम पढ़ते हैं दोस्तों केमिस्ट्री में, जितने भी अणु परमाणु जो भी चीज़ पढ़ते हैं, सबसे छोटी इकाई मतलब कण, बहुत सी छोटी सी छोटी कण हमारा परमाणु होती है। जैसे ईंट होता है दोस्तों, तो ईंट में जो हमारा बहुत सा छोटा सा कण, मतलब ईंट के अंदर उपस्थित बहुत सा छोटा सा छोटा कण जिसे हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते हैं, किसी सूक्ष्मदर्शी ऐसे माध्यम से देख सकते हैं, तो ये कहलाते हैं परमाणु कहलाते हैं। अब इसकी परिभाषा हम देख लेते हैं दोस्तों कि परमाणु तत्व का वह छोटा से छोटा कण है, परमाणु तत्व का वह छोटा सा छोटा कण है जो किसी भी रासायनिक अपक्रिया में भाग ले सकता है, मतलब कि भाग ले सकता है परंतु स्वत-, परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता। स्वतंत्र अवस्था में क्यों नहीं रह सकता दोस्तों? क्योंकि बहुत छोटा है और इसका कोई स्थान नहीं होता है, तो यह अब रासायनिक अपक्रिया में भाग तो ले सकता है लेकिन स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता। इसके बाद जो यहाँ पे हमारा परिभाषा क्लियर हो जाता है और इसके बारे में हम जानेंगे कि इसके जो परमाणु भार है, मतलब ये जो छोटा सा कण है उसका भार लगभग कितना से कितना तक हो सकता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये ध्यान देने वाली बात है। और जो आपको विभिन्न प्रकार की एग्जामों में जैसे तैयारी करनी पड़ती है दोस्तों, तो क्या होता है दोस्तों कि पहले आप इन बेसिक को पढ़ेंगे, इसके बाद ही आपको आगे समझ में आएगा, तो क्लियर हो जाएगा पूरा का पूरा दोस्तों। यहाँ पे देखेंगे परमाणु भार है, परमाणु भार है one point six seven into ten के पावर माइनस ट्वेंटी सेवन से, मतलब इतना जो भार है इससे four point five two into ten के power minus twenty five kilogram तक, मतलब इतने किलोग्राम से इतने किलोग्राम के बीच परमाणु भार रहता है। इसमें आवेश क्या होता है दोस्तों, ये छोटा सा कण है तो इसमें आवेश तो जरूर होगा, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें आवेश शून्य होता है, आवेश शून्य होता है। और जैसे कि मतलब किसी जो कण है, हम आगे बताएंगे आपको कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन ये सब आवेश होते हैं, आपने सुना होगा, तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे आगे। पहले देख लेते हैं कि इसमें आवेश शून्य है दोस्तों। भाग, भाग इसमें कौन कौन से हैं, इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है तथा न्यूट्रॉन की एक सुगठित नाभिक है। ध्यान देने वाली बात है दोस्तों कि जो इसमें भाग, जैसे कि हम आगे आपको एक संरचना दिखाएंगे, वो कुछ इस प्रकार से, जैसे कि ये मान लीजिए कि हम यहीं पे बना लेते हैं, एक वृत्त टाइप का बना लेते हैं दोस्तों। तो क्या होता है कि ये छोटा सा कण है, मान लीजिए हमने इसको छोटा सा कण है, तो क्या होता है दोस्तों कि ये कि उसकी नाभिक होगी, ऑलरेडी उसकी नाभिक होगी, और इसमें जो इलेक्ट्रान, इलेक्ट्रान बाहर चक्कर लगाते हैं दोस्तों, इलेक्ट्रान बाहर चक्कर लगाते हैं और प्रोटॉन इसके अंदर उपस्थित होते हैं, और ये हो गया न्यूट्रॉन नाभिक में होता है। तो क्या होता है दोस्तों कि ये तीनों मिला के, ये तीनों मिला के परमाणु की संरचना करते हैं। यहाँ पे हमारा हो जाएगा इलेक्ट्रान, इलेक्ट्रान को ई से दर्शाते हैं दोस्तों, और आगे हम बात करेंगे कि इसे यह ऋणात्मक होता है। यहाँ पे प्रोटॉन हो गया दोस्तों और न्यूट्रॉन हो गया। प्रोटॉन जो धनात्मक होता है और न्यूट्रॉन उदासीन होता है। तो आगे हम देखेंगे कि इसके पहले इसकी व्याख्या देख लेते हैं थोड़ी सी, इसके बाद हम आपसे बात करते हैं। व्याख्या में थोड़ी सी हम चर्चा करेंगे दोस्तों कि इसको स्पष्ट कैसे करें। स्पष्ट करें तो दोस्तों कि कहा गया है कि प्रत्येक ठोस तरल, ठोस तरल गैस, मतलब ठोस द्रव गैस प्लाज्मा, ये जैसे हमने अभी जो हमारा पिछला वीडियो था दोस्तों इसी पर आधारित था कि ठोस द्रव गैस प्लाज्मा, और एक हमने और बताया था बोस आइंस्टीन पदार्थ है। तो वो पदार्थ की पांच अवस्थाएं खोज हो चुकी है दोस्तों। तो इसमें हम चार अवस्था को देखते हैं कि ठोस द्रव गैस और प्लाज्मा तटस्थ या आयनन परमाणु से बना है, मतलब ये जो परमाणु, परमाणु से ही ठोस द्रव गैस ये सब बने होते हैं। और किसी भी पदार्थ में बहुत से परमाणु पाए जा सकते हैं, क्योंकि परमाणु बहुत छोटा सा कण होता है। परमाणु बहुत छोटे होते हैं, इनका आकार बहुत ही छोटा होता है, इन्हें नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता। जैसे दोस्तों एक क्वेश्चन आता है कि परमा-, परमाणु और अणु में क्या अंतर है, परमाणु और अणु में क्या अंतर है। तो दोस्तों परमाणु, परमाणु छोटे-छोटे आकार के होते हैं और ये मिलके मतलब एक समूह बनाते हैं और अणु बना लेते हैं, मतलब कि परमाणुओं का समूह अणु कहलाता है। तो क्या होगा दोस्तों कि ये नग्न आंखों से नहीं देखे जा सकते और इनको देखे जा सकते हैं। इसके बाद जो हमारा अगला जो वीडियो रहेगा दोस्तों इसी पर आधारित रहेगा कि परमाणु और अणु में क्या अंतर है। यह जो हमारा टेंथ ट्वेल्थ इस तरह से जो, अ, बेसिक एग्जाम है और आपको ट्वेल्थ तक ये क्वेश्चन आते हैं दोस्तों कि परमाणु और अणु में क्या अंतर है। ये पाँच नंबर का होता है जिससे आप हम आप हम आपके पक्के करा देंगे। और जो कंपटीशन लेवल इसमें भी ये पूछे जाते हैं कि परमाणु अणु में सम्मिलित है कि अणु परमाणु में सम्मिलित है, ऐसे क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेते हैं। इसका आकार हम देख लेते हैं कि आकार क्या होता है दोस्तों। तो आकार इसका है दस सौ सौ पी एम, मतलब कि एक मीटर का दस अरब हिस्सा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, इस तरह से हम दस अरब निकाल लेते हैं। और दस अरब मतलब एक जो कण है, एक जैसे कण है तो इसका दस अरबा हिस्सा, मतलब एकदम से छोटा कहीं, ठीक ना, इसका आकार होता है दस अरब हिस्सा। और दस अरब दोस्तों की एक मीटर का मतलब कि बहुत ही छोटा है, इसलिए इसे हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते। थोड़ी आगे हम और बात करते हैं कि जैसे इसमें एक टॉपिक पॉइंट है, हर परमाणु नाभिक से बना है, मतलब कोई भी परमाणु नाभिक से बना है। जैसे कि अपन कोई भी वृत्त खींचते हैं, वृत्त में तो एक तो केंद्र जरूर होता है, ठीक है ना, तो ये इसके बारे में हम बात करेंगे आगे। और नाभिक एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन से सीमित है। दोस्तों क्या होगा कि उसमें यदि नाभिक होगा तो नाभिक प्रोटॉन होंगे और बाहर इलेक्ट्रॉन होंगे। इसमें हम आवेश देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक है कि बोर्ड में जो आता है दोस्तों, कि बोर्ड पेपर में पूछा जाता है और इसमें बहुत से सारे एग्जामों में पूछा जाता है दोस्तों, क्योंकि ये है जो यह मतलब कि आपको टेंशन पैदा कर देता है दोस्तों कि मतलब कि इसका जो आ, क्या हम लगाएं और कैसे याद करें। तो इलेक्ट्रॉन होता है दोस्तों वह ऋणात्मक आवेश होता है, प्रोटॉन धनात्मक आवेश होता है, न्यूट्रॉन आवेश रहित होता है। जैसे कि अभी हमें हमने पिछला बताया था यहाँ पे कि एक मतलब एक कण लेते हैं, ठीक है ना, ये उसका नाभिक कहलाता है दोस्तों। यह नाभिक है, मतलब ये बीच में है तो आप याद कर सकते हैं नाभिक है। नाभिक है तो इसमें न्यूट्रॉन होगा दोस्तों, न्यूट्रॉन, और यह उदासीन होता है, इसमें कोई भी आवेश नहीं होता है। और यहाँ जो होता है दोस्तों ये प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन हमेशा धनात्मक होता है। और इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन दोस्तों यह कक्षाओं में चक्कर लगाता है और ऋणात्मक होता है। इस प्रकार से इसको हम याद कर लेंगे। और हम इसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों थोड़ी सी आगे कि इसके जो द्रव्यमान है, मतलब कि इसका जो कितना मान होता है, एक इलेक्ट्रॉन का मान कितना होता है, प्रोटॉन का, ऐसे हम बात करेंगे। तो थोड़ी हम परमाणु के बारे में और चर्चा कर लेते हैं। कहा गया है दोस्तों कि परमाणु के द्रव्यमान का निन्यानवे दशमलव नौ चार परसेंट से अधिक भाग नाभिक में होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि आप जैसे कि आप सोचते होंगे कि मतलब यहाँ पे जो है दोस्तों, जैसे एक हमारा एक कण हो गया, ठीक है ना, परमाणु हमारा एक हो गया। परमाणु में क्या होता है दोस्तों कि इसके अंदर मतलब इधर का जो भाग है इन सबसे ज़्यादा, मतलब सबसे ज़्यादा जो है भार वह नाभिक में, इसका जो द्रव्यमान होता है नाभिक में निन्यानवे दशमलव नौ चार मतलब nine ninety nine point nine four percent नाभिक में पाया जाता है।
तो इस प्रकार से ये जो हमारा परमाणु का जो टॉपिक था दोस्तों, यहाँ पे हम आगे जैसे कि हमारा जो वीडियो बड़ा होने के चलते हम एक ही वीडियो में आपको नहीं बता सकते दोस्तों, क्योंकि जो और भी जैसे स्टूडेंट्स हैं उनको समस्या हो जाती है क्योंकि टॉपिक अलग-अलग रहते हैं। तो दोस्तों हम टॉपिक बाय टॉपिक पढ़ाएंगे और एक दूसरे से हमेशा रिलेट रहेंगे। तो हमारे जो वीडियो हैं दोस्तों उसको आप एक क्रम से देखें, क्योंकि यदि आप बीच में देखते हैं तो आपको समझ में नहीं आता है, इसलिए क्रम से देखें और अपनी तैयारी को अच्छे से अच्छे बना सकें। Thank you दोस्तों।